सुरेश भाई जी, सवाल पहला आप ही की तरफ आएगा कि जनता कहेगी, ये पूछेगी ना कि अगर काम में इतना दम है तो प्रधानमंत्री Congress वालों ने मेरी औकात पर बात की, नीच कहा, मौत का सौदागर कहा। Congress कह रही है कि इमोशनल कार्ड क्यों खेलते हैं मोदी जी? अगर काम में दम है, काम पर विश्वास है, तो इमोशनल कार्ड की जरूरत क्यों पड़ रही है Gujarat में?
अंजना जी, ये बात इमोशनल कार्ड की है ही नहीं।
हम्म।
प्रधानमंत्री 27 साल से भारतीय जनता पार्टी हमारे Gujarat में काम कर रही थी। पिछले आठ साल से प्रधानमंत्री बने हैं मोदी जी।
हाँ।
तब उसने माताओं का बेटा का विरुद्ध लिया है, बड़े लोगों का पिता की तरह विरुद्ध लिया है, और अभी अच्छा काम करके गए हैं ऊपर, तो कोई अभी Congress को आने का कोई चांस ही नहीं दिखता है।
हम्म।
तो एक मोदी साहब का मदर को गालियां दे रहा है, कोई और गालियां दे रहा है, तो स्वाभाविक है वो बोलते हैं कि भाई मेरा बड़ी लोग को प्रणाम कहना, तो उसमें इमोशनल कार्ड कहां से आया?
सर आप बताइए, इमोशनल दाव क्यों कह रहे हैं? Gujarat का वो सम्मान है, Gujarat का भाव है, Gujarat की जनता उनको स्वीकारती है, उनको उन पर गर्व महसूस करती है, ऐसे में उन पर निजी हमला क्यों? और ये जो मानिक साहब यहाँ के हैं, आपके टिकट पर भी लड़े ना, पर अब तो उधर है, वो कह रहे हैं कि उनका साम्राज्य यहाँ चलता है, सब उनको भाई मानते हैं, लगातार 35 साल से विधायक हैं यहाँ से।
अंजना जी, सबसे पहले तो द्वारिका की पावन भूमि में आपका स्वागत है। बात आई औकात की, तो मैं Aaj Tak के माध्यम से, अगर औकात होती तो द्वारिका के भाजपा के कार्यकर्ताओं का अपमान करके भावनगर से नहीं बुलाया जाता।
हम्म।
अगर औकात होती, अगर औकात होती तो यहाँ पर देवभूमि द्वारका 2013 से बना है, एक साइंस स्कूल बना देते, एक साइंस कॉलेज बना देते, द्वारिका नगरी में एक गर्ल्स स्कूल बना देते, एक गर्ल्स कॉलेज बना देते।
हाँ। रुक जाए, रुक जाए, रुक जाए, आ रहे, आ रहे, आ रहे।
अगर औकात होती, अगर अगर औकात होती तो सात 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 साल से सानी डैम टूटा पड़ा हुआ है। मैं आपको इनका फोटो दिखा रहा हूं, ये सात साल से टूटा पड़ा हुआ सानी डैम ये Congress ने बनाया था।
सीधा पकड़िए, सीधा पकड़िए, सीधा पकड़िए।
Aaj Tak,
हाँ, हाँ, ठीक है, रुकिए, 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 रुकिए।
Aaj Tak सात साल से, सात साल से ये टूटा पड़ा हुआ डैम है।
हाँ,
ये डैम Aaj Tak ये लोग नहीं बना पाए हैं। अगर औकात होती, अगर औकात होती तो ये पबूबा माणेक जी है, उसके गांव में आज भी किसानों के खेत में पानी भरा हुआ है। मैं आपको फोटो दिखा रहा हूं। ये किसानों ने नाव में चलकर, ये विदर्भ किसानों ने नाव में बैठकर विरोध प्रदर्शन किया और दिखाया। और ये गांव पबूबा के जो गांव है उसके एग्जैक्ट बगल में गांव है। अंजना जी 2017 में, 2017 में आए थे, आप ही की तरह यहाँ पर अलग-अलग चैनल, चैनल के भाई सब आए थे।
हम्म,
उसका लैंड रिसर्वे का, तब ये भाजपा के लोग कहते थे कि लैंड रिसर्वे हम सुधार देंगे। मैं दावे के साथ कहता हूं आज वो ही के वो ही के औकात है तो ये सुधार कर बताइए। आठ आठ साल जो आठ आठ साल जो सुधार नहीं पाते हैं, आठ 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 सात आठ आठ साल जो सुधार नहीं सकते वो कैसे उस उस पे उस व्यवस्था पे कैसे विश्वास किया जाए?
ठीक है, अब सवाल कौन कौन पूछेगा, हाथ उठाइए आप लोग, बात पूरी कीजिए, बात पूरी कीजिए, आ रही हूँ एक एक करके इधर से। हम्म, उठ जाइए। हाँ हाँ हाँ, पूरा की, पूरी कीजिए।
मैं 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 मेरी बात खत्म कर लूं पहले।
हाँ हाँ,
जिसकी आप तारीफ कर रहे हैं, जिसने आप, आपको दिखाया, उनमें से चार लोग तो यहाँ पर बैठे हुए, नंबर एक।
हम्म हम्म
नंबर दो, अगर पबूभा सही है तो इन सारे सवालों को विधानसभा में हमने चूट कर उनको इसीलिए भेजा है कि वो विधानसभा में हमारे सवाल हमारे सवाल उठाए।
हम्म, ठीक है,
मैं Aaj Tak के माध्यम से चैलेंज के साथ कहता हूं, पबूभा ने विधानसभा में एक बार सिंगल सवाल उठाया है तो वीडियो जाहिर करे, वो विधानसभा में पहुंचता ही नहीं है। तो इसे विधायक का काम क्या है अंजना जी? यहाँ तक बात नहीं रुकती है। यहाँ की हॉस्पिटल जो है, हॉस्पिटल ठीक है, वो सिर्फ बिल्डिंग है। बिल्डिंग को बट गुजराती में बोला जाता है, बटका नहीं भरा जाता।
हम्म,
वहां पर न तो डॉक्टर है, न तो वहां पर स्टाफ है, न तो वहां पर साधन व्यवस्था है। इन्हीं में से यहाँ पर भाजपा के लोग बैठे हैं, उनका अगर किसी का एक्सीडेंट होता है तो यहाँ से जामनगर तक जाना पड़ता है। और जामनगर जाने के लिए जामनगर जाने के लिए जो रोड बनाया है वो यूपीए गवर्नमेंट का भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत बना हुआ जो रोड है, वो रोड Gujarat गवर्नमेंट ने जब अभी।
ठीक है।